Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS. And in the class of CSAT, today we will discuss the questions based on divisibility rule. Yes, divisibility rule पे based questions exam में आते हैं। कैसे आएंगे questions कि आपके पास में एक पूरा नंबर गिवन होता है, ठीक है, और उसमें से कुछ डिजिट्स मिसिंग है। मिसिंग डिजिट्स के क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आ जाते हैं। आपने देखा होगा इस बार भी एग्जाम में आया हुआ था मिसिंग डिजिट्स पे क्वेश्चन, ठीक है, लास्ट ईयर भी आया था, उससे लास्ट ईयर भी आया था, हर बार क्वेश्चन आ जाता है। और सबसे बड़ी बात कि एक ईजी कंसेप्ट है ये मिसिंग टर्म फाइंड आउट करना। अब वो डिपेंड करता है कि आगे आपके पास में एक नंबर गिवन होता है, एक नंबर गिवन है और उस नंबर के अंदर आपको मिसिंग डिजिट फाइंड आउट करनी है और साथ में कंडीशन गिवन होती है, उस कंडीशन के बेस पे आपको मिसिंग डिजिट फाइंड आउट करनी होती है। अब वो कंडीशन कुछ भी हो सकती है कि the number should be divisible by any number और सम इतना होना चाहिए या दोनों की मल्टीप्लिकेशन इतनी होनी चाहिए, मीन्स कुछ ना कुछ कंडीशन पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो वो आज हम डिस्कस करेंगे, divisibility rule डिस्कस करेंगे, ओके। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज की क्लास, क्योंकि मैं अभी उन्हीं तरह के कंसेप्ट्स को डिस्कस कर रही हूँ आप लोगों के साथ में जिस कंसेप्ट्स पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अभी काफ़ी एग्जाम के अंदर टाइम है, अभी एग्जाम होके हटा है तो अभी नेक्स्ट ईयर के लिए आपके पास काफ़ी टाइम है। तो डेली अगर हम एक एक कंसेप्ट भी करते हैं, ज़्यादा मत करो सी सेट के लिए, बट उसको आप स्किप नहीं कर सकते। डेली अगर आप एक एक कंसेप्ट भी करते हो तो एग्जाम तक आपका इतना अच्छा प्रिपेयर हो जाएगा कि सी सेट वाला जो पार्ट है, यस, उसको आप इजीली क्रैक कर लोगे। क्योंकि एग्जाम आजकल थोड़ा टिपिकल एग्जाम आने लग गया, जैसे इस बार ही आया, यस, इस बार 2021 के अंदर हुआ क्या है कि कुछ स्टूडेंट्स के रिव्यूज ऐसे थे कि जीएस तो हमारा क्लियर हो जाएगा बट मैडम सी सेट रह गया, ठीक है ना। मीन्स what कि सी सेट की वजह से फिर उनका जीएस भी किसी काम का नहीं है। तो बेटा देखो सी सेट पे फोकस करना है सभी ने, थोड़ा थोड़ा डेली जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है उनको करते रहो, ओके। तो स्टार्ट करें, देखो divisibility पे किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। अब देखो जैसे ये क्वेश्चन है हमारे पास में, यस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है, एक नंबर है, कह रहा find the least value of star. Star की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है और ये नंबर पूरे का पूरा गिवन है, क्या है, seven star five four six two. Value किसकी फाइंड आउट करनी है, स्टार की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब मैंने क्या बताया, आगे कंडीशन गिवन होती है, अब यहाँ पे कंडीशन क्या है, this is divisible by nine. अब divisible by nine, that means you should know the divisibility rule of nine. Divisibility rule of nine क्या कहता है कि if the sum of the digits, if the sum of the digits are divisible by nine, then this number should be divisible by nine. Okay, अब देखो अगर यहाँ पे आ गया हमारे पास में नाइन सेवन टू फोर, तो उस केस में तो चलो फिर भी टाइम लगा के आप डिवाइड करके भी देख लोगे, बाय ऑप्शन भी आप कर सकते हो, ठीक है। बट अगर यहाँ पे एक बिगर टर्म आ जाते है उस केस के अंदर आपको प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए divisibility rule जो है वो सभी को अच्छे से पता होने चाहिए। अब नाइन का divisibility rule क्लियर है, क्या है, sum of the digit should be divisible by nine. Okay, अब यहाँ पे हम सम ऑफ डिजिट्स करते हैं। अगर हम सम ऑफ डिजिट्स देखें तो क्या आ गया आपके पास, सेवन Plus five twelve, twelve and ten कितना हो गया आपके पास में, yes twenty two, twenty two and two twenty four, that means क्या हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर तो ये हो गया, और एक डिजिट ये भी था हमारे पास में, दैट मीन्स कि प्लस स्टार। अब इसके मतलब है कि ये जो नंबर है मेरा ये किससे डिविजिबल होना चाहिए, नाइन से। अब नाइन की टेबल देखो, नाइन की टेबल में इसने लिस्ट नंबर का है, देखो नाइन की टेबल में ट्वेंटी फोर से बिगर नंबर कौन सा होगा, ट्वेंटी फोर से नेक्स्ट देखो, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा twenty seven, that means this should be equal to twenty seven. Okay, देखो बिल्कुल इजी वे से मैं आपको बता रही हूँ सो दैट कि आपको कोई भी इशू ना आए। अब यहाँ पे स्टार की वैल्यू क्या आ गई, ये इधर चला गया, twenty seven minus twenty four, that means कि three, so answer will be three. Okay, हाँ जी, बट एग्जाम में इतना नहीं करना, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है डायरेक्टली देखो आप, हाँ जी क्या बन रहा है मेरा सम ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से नेक्स्ट के अंदर नाइन से divisibility में मुझे और क्या चाहिए, थ्री और ऐड करना चाहिए, ठीक है, तभी ट्वेंटी सेवन बनेगा, because twenty seven is divisible by nine, then your answer will be three. Okay clear, कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते देखिए, आप देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन था बेटा उसमें क्या था, आपको नाइन से डिविजिबल था, आप बाय ऑप्शन भी कर सकते थे इसको। यस बाय ऑप्शन मैंने यहाँ से थ्री पिक किया, ठीक है, यहाँ पे मैंने थ्री को पुट किया, तो कई बार क्वेश्चन टिपिकल आ जाता है एग्जाम के अंदर, और इसको आप नाइन से डिवाइड करके देख लो, नाइन की टेबल सभी को आती है, कर लेंगे डिवाइड, इजीली डिवाइड हो जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। अगर आपको रूल नहीं पता तब भी आप कर सकते हो, अगर आपको रूल नहीं पता तब भी आप कर लोगे, ठीक है ना। बट अगर क्वेश्चन आ जाता है आपके पास में इस तरह से, क्या एग्जैक्टली डिविजिबल बाय सेवेंटी टू, आप क्या करें, सेवेंटी टू, सेवेंटी टू की तो टेबल भी लर्न नहीं है आप लोगों को, अब क्या करेंगे, अब हमें पता होना चाहिए कि अगर इस तरह का कोई भी नंबर आता है, इस तरह का अगर आपके पास कोई भी नंबर आता है तो उसके आप फैक्टर्स बना लो, और फैक्टर्स कैसे होने चाहिए, प्राइम फैक्टर्स होने चाहिए। अब जैसे यहीं पे है सेवेंटी टू, नाइन इंटू एट, ठीक है, nine into eight is equal to seventy two. Prime factors, factor क्या हो गए, नाइन और एट। पॉइंट इज क्लियर, नाइन एट ही क्यों लिया है मैंने, ट्वेल्व एंड सिक्स क्यों नहीं लिया, रीजन भी कि प्राइम फैक्टर्स होने चाहिए आपके पास, मीन्स ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट नहीं होने चाहिए, ठीक है, इनका एच सी एफ वन आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया nine and eight. Now we should know the rule for nine and eight. If our number will be divisible by nine as well as eight, then it will be divisible by seventy two. Okay, तो अब नाइन का divisibility rule मैंने अभी आपको बताया क्या, if the sum of digits are divisible by nine then number will be divisible by nine. Eight का divisibility rule क्या कहता है, yes, if the last three digits, if the last three digits of the number is divisible by eight then that complete number will be divisible by eight. Okay, तो अभी देखिए यहाँ पे क्या है, four two five seven three and star. Okay, last three digit check करते हैं, लास्ट थ्री डिजिट्स चेक करते हैं। अब देखो यहाँ से नाइन से करेंगे हम, इसको हमने एट से चेक करना है, एट से चेक करना है। एट से देखिए एट नाइन जा सेवेंटी टू वन। अब यहाँ पे क्या आना चाहिए, नाइन से, सॉरी एट से, एट से एट टू जा sixteen. That means if there will be sixteen, okay, then this will be divisible by eight, means there should be six. Okay, clear? हाँ जी, if we will put six over here, in that case this number is divisible by eight. Now we will check for nine. nine से चेक कर लीजिए आप। नाइन से अगर हम इसको चेक करते हैं तो नाइन से देखो सबका सम करेंगे हम, सम करेंगे तो ये वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, देखो सिक्स एटीन एटीन, हाँ ये हो गया आपके पास में, yes six six plus five eleven, eleven plus seven eighteen, eighteen plus three twenty four, twenty one, twenty one, twenty one plus six कितना हो गया twenty seven, and twenty seven is divisible by nine. That means this number is divisible by nine, means this number is divisible by seventy two. Okay, so your answer will be six. Clear? हाँ जी, किसी को कोई भी माइनर सा डाउट हो, हाँ जी, कोई भी डाउट इसके अंदर, अगर कोई डाउट आता है in that case you can comment in the comment section. Clear है? यस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपके पास, a three digit number, a three digit number four A three, four A three is added to another three digit number nine eight four to give a four digit number. Okay, thirteen B seven which is divisible by eleven, then A plus B. Again important question है। क्या, क्या कह रहा है यहाँ पे, एक तीन डिजिट का नंबर है four A and three. Okay, another three digit number is nine eight and four, and this will give a new number which is thirteen B seven. Okay, now the condition is what, this number should be divisible by eleven. eleven से डिविजिबल होना चाहिए। जब इलेवन से डिविजिबल है, now we should know the divisibility rule of eleven. Okay, eleven का divisibility rule क्या कहता है कि इन दोनों का, यस, जो अल्टरनेट प्लेस पे जो नंबर्स होते हैं उनका सम, अल्टरनेट प्लेस पे जो नंबर्स हैं उनका सम, उन दोनों का डिफरेंस या तो जीरो होना चाहिए या फिर मल्टीपल ऑफ इलेवन होना चाहिए। Clear? Means sum of the alternate place values digits difference should be equal to zero और this should be multiple of eleven. Okay, here you can see one plus B, one plus B should be one plus B and the second number is three plus seven ten, okay, minus ten, this should be equal to what? Yes, this should be equal to zero ओके, तो क्या वैल्यू बन गया आपके पास, b minus nine is equal to zero, b is equal to nine. That means what कि b की वैल्यू क्या आ गई आपके पास में, नाइन आ गई है। क्लियर? तो b की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास में, नाइन। कलर चेंज कर देते हैं, देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, नाइन आ गया। पॉइंट इज क्लियर। क्या किया हमने यहाँ पे सम करा है, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है आपको कि ये जो अल्टरनेट प्लेस पे नंबर्स है वन एंड बी, ठीक है, इन दोनों का ऐड कर लिया, ठीक है। इधर से अल्टरनेट अगर मैं देखती हूँ थ्री एंड सेवन टेन, दोनों का डिफरेंस देखा, डिफरेंस अगर मैं करती हूँ तो यहाँ पे देखो टेन से डिफरेंस करने के बाद में इलेवन अगर हम यहाँ पे करें, यस दो बातें हो सकती है, या तो हम इसको लेंगे जीरो या तो लेंगे हम इलेवन। अगर हम इसको ले लेते हैं इलेवन तो हमारे पास में टू डिजिट का नंबर आ जाएगा, दैट मीन्स कि वो तो आप ले नहीं सकते, मीन्स क्या लोगे जीरो। जीरो अगर हम लेते हैं तो यहाँ पे वैल्यू क्या बन के आ रही है आपकी नाइन, दैट मीन्स कि बी की वैल्यू होगी हमारे पास नाइन। अब देखो अगर बी की वैल्यू नाइन है तो यहाँ पे क्या होना चाहिए कि यहाँ पे नाइन आए, यस एट के अंदर हम क्या ऐड करें कि नाइन आए, yes, when we will add 1, in that case we will get 9 over here, that means the value of a is equal to 1. Okay, now what is the question? Then a plus b, a plus b, a is equal to 1, b is equal to 9 and a plus b will be equal to what? 10. So answer will be option C, 10. Clear? Yes. Next question देखिए, next question है स्क्रीन पे, क्या है? 8A5146B is divisible by 88, then what will be the value of A into B? Yes, ये आपको फाइंड आउट करना है। अब अगेन मिसिंग टर्म आपको फाइंड आउट करने, ध्यान रखो ये काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और इजी कंसेप्ट है CSAT पॉइंट ऑफ व्यू से। मींस कि मिसिंग टर्म आपके पास में आ जाते हैं, मींस कि एक डिजिट आपको फाइंड आउट करने नंबर के अंदर से। तो यहाँ पे भी क्या है, yes this is eight A five one four six B and what we want to find out, this should number will be, this number should be divisible by 88. 88 again 88 के लिए क्या करेंगे, फैक्टर्स करेंगे, प्राइम फैक्टर्स। 88, हाँ जी, 11 into 8, these are the prime factors, that means our number should be divisible by 11 as well as 8. Okay, तो अगर 8 का divisibility rule क्या कहता है, अभी हमने डिस्कस किया था, last 3 digit should be divisible by 8. Okay, अब 8 से देखिए, यस क्या आएगा आपके पास में, एट फाइव जा फोर्टी, एट फाइव जा फोर्टी सिक्स। अब यहाँ पे मैं क्या लिखूं कि 8 से पूरा डिविजिबल हो, एट एट जा sixty four, that means there should be 4, only that case this will be divisible by 8। Means यहाँ पे क्या आ गया आपके पास, 4 आ गया।
हाँ जी बताइए, clear? This number is divisible by 8। अब हमने क्या करना है, 11 से divisibility भी चेक करनी है। अब 11 से divisibility का रूल मैंने अभी आप लोगों के साथ किया डिस्कस, क्या कि अल्टरनेट प्लेस पे जो वैल्यूज है उनके सम का डिफरेंस क्या होना चाहिए, या तो 0 होना चाहिए या फिर this should be multiple of 11। Okay, तो अभी चेक करते हैं। अल्टरनेट प्लेस पे वैल्यूज देखो, this is 8 and 5 13, 13 plus 4, 13 plus 4 17, 17 plus 4, b की वैल्यू हम फाइंड आउट कर चुके हैं, this is 4, 17 plus 4 21, that means this is 21। Okay, अब हमने डिफरेंस चेक करना है। अब दूसरा देखो अल्टरनेट प्लेसेस की वैल्यूज का, अल्टरनेट प्लेसेस पे देखते हैं यहाँ पे। अब बाकी क्या रह गया, a plus 1 plus 6 means क्या हो गया, a plus 7 means a plus 7। अब देखो इसका डिफरेंस कितना आना चाहिए। अब अगर मैं इसको सॉल्व करती हूँ तो मेरे पास में वैल्यू क्या आ गई, यस ये कितना हो गया आपके पास 21 माइनस 7 कितना हो गया हमारे पास में, यस 14 माइनस ए। अब यहाँ पे ये वैल्यू क्या आनी चाहिए, या तो 0 आनी चाहिए या फिर मल्टीपल आना चाहिए। अगर मैं इसको 0 लेती हूँ तो ए की वैल्यू क्या आ गई 14, और हमें तो सिंगल डिजिट चाहिए, दैट मीन्स कि 0 तो नहीं हो सकता, दैट मीन्स कि नेक्स्ट टर्म लेंगे, नेक्स्ट टर्म होगी 11, तो इसकी जगह पे हम क्या लेंगे बच्चे, 11 ले लेंगे। Okay, yes this should be equal to 11। 11 अगर हम देखते हैं तो ए की वैल्यू क्या बन गई आपके पास में 3, दैट मीन्स कि ए की वैल्यू हमारे पास में 3। Now we have values for A and B. A is equal to 3 and B is equal to 4, and what we want to find out? A into B. A into B will be equal to what? Yes, this will be 3 into 4 means 12. So answer will be 12. Okay, clear? कोई डाउट इसके अंदर किसी को? हाँ जी, क्लियर है सभी को? नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है द 7 digit number 876P37Q is divisible by 225. Yes, 225 से डिविजिबल चेक करना है अब हमने। The value of P and Q can be respectively, P और Q की वैल्यू क्या होगी? अब अगेन आप चेक करिए 876 P37 and Q. Okay, 225, 225 की टेबल हमें नहीं पता, ठीक है, रूल भी डायरेक्ट नहीं है। क्या करोगे, पहले प्राइम फैक्टर्स निकालेंगे। 225 कैसे करेंगे, 25 into 9। Now we know the rule of 25, divisibility rule of 25 क्या कहता है कि लास्ट की जो 2 डिजिट्स है that should be divisible by 25, that means कि यहाँ पे जो दो डिजिट्स हैं ये 25 से डिविजिबल होनी चाहिए। ओके, अब यहाँ पे देखो 7 क्यू, अब क्यू की जगह पे अगर मैं लिखती हूँ यस 25 की टेबल देखो, 25 वन 25, 50 एंड 75 मीन्स कि या तो 0 आएगा या तो 5 आएगा, ठीक है। अगर हम 0 लेते हैं तो 25 से डिविजिबल नहीं है, क्या लेना पड़ेगा आपको, यस 5, दैट मीन्स कि you will take here 5।
जब हमने इसको 5 लिया तो अब मेरा नंबर क्या हो गया? Yes, this is divisible by 25। Okay, clear. अब हम बात करते हैं किसकी? 9 से। 9 का divisibility rule क्या कहता है? Yes, if the sum of the digits is divisible by 9, then that number should be divisible by 9. अब sum of digits ले लो आप, क्या हो गया? 8 and 7, 15, 15 plus 6, 21, 21 plus 10, 31, 31 plus 5, 36. Okay, 36 and P भी तो आएगा साथ में। अब this number should be divisible by 9. अब अगर मान लो मैं p की जगह पे 0 पुट कर देती तो भी मेरा 9 से डिविजिबल हो जाएगा। यस, 9 से डिविजिबल हो जाएगा। मीन्स अगर यहाँ पे 0 आता है तो मेरा नंबर डिविजिबल है। मीन्स कि मेरे पास में वैल्यू क्या आ गई? 0 and 5। But here you can see 0 and 5 तो हमारी ऑप्शंस में है ही नहीं, है ही नहीं। दैट मीन्स कि नेक्स्ट नंबर ले लो। फिर नेक्स्ट नंबर क्या है? 9। तो हम क्या ले सकते हैं इसकी जगह पे? 9 ले सकते हैं। तो क्या आएगा? 9 एंड 5। अगर मैं इसमें 9 प्लस कर दूं क्या आएगा? 45। Again this is divisible by 9, तो क्या आ जाएगा आपके पास? 9 and 5। So answer will be 9 5। Clear? I hope किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसके अंदर। कोई डाउट? देखो पहले हमारे पास में 0 अगर यहाँ पे हम पुट करते तब भी हमारा नंबर डिविजिबल है। अब यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन ये भी हो सकता है, how many possible values, how many possible values for P so that this number is divisible by 225. In that case there will be two possible values, 0 and 9. Okay, ये भी आपका क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है which digit should come in place of at the rate and hash if the number is divisible by both 8 and 5. Number divisible होना चाहिए किससे? 8 से एंड 5 से। अब देखो 8 से नंबर डिविजिबल है और 5 से भी डिविजिबल है। That means that number should be divisible by 40. Okay, अब अगर इसी क्वेश्चन में आ जाता कि this number should be divisible by 40, तो उस केस में भी क्या करते हैं हम, पहले प्राइम फैक्टर्स बनाते हैं ना 8 और 5 का। क्लियर? अब यहाँ पे देखो सिंपल सी बात है, पहले 8 का भी divisibility rule हमें पता और 5 का divisibility rule भी पता है, अप्लाई कर लेंगे। क्या है नंबर्स, देखिए नंबर आपके पास 6 2 6 8 4 at the rate and hash. Okay, अब अगर मेरा नंबर डिविजिबल है 5 से, दैट मीन्स कि जो यूनिट प्लेस है, यूनिट प्लेस पे या तो आपके पास में आएगा 0 या फिर आएगा 5। Okay, so if we here we can place 0 और 5, there are two possible values. Okay, दो केसेस बन गए, दोनों के लिए करते हैं। अब यहाँ पे आपने देखा कि जो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन में बेटा 5 किसी में भी गिवन नहीं है, 5 गिवन नहीं है, दैट मीन्स कि इसको हम कर देते हैं स्किप। मीन्स कि हैश की जगह पे क्या लेंगे हम, 0 ले लेंगे।
डन, क्लियर है। अब हम बात करते हैं किसकी, divisibility फॉर 8। अब 8 का divisibility rule क्या कहता है, last 3 digit should be divisible by yes 8। अब लास्ट 3 डिजिट क्या है, 4 हैश एंड 0, 4 हैश 0। तो अगर मान लो यहाँ पे मैं अगेन 4 है बेटा, सॉरी 4 एट द रेट एंड 0, अगर मैं यहाँ पे 0 पुट कर देती हूँ तो भी 8 से डिविजिबल है, तो भी 8 से डिविजिबल है, बट अगेन मेरे पास में 0 0 ऑप्शंस में नहीं है, 0 0 ऑप्शन में नहीं है। दैट मीन्स कि नेक्स्ट टर्म लेंगे, नेक्स्ट टर्म लो। अगर मैं यहाँ पे क्या पुट करती हूँ, यस, अगर हम यहाँ पे पुट करते हैं क्या 4 के बाद में आपको divisibility चाहिए हमारी किससे, 8 से, ठीक है। तो 8 का divisibility rule क्या कहता है यहाँ पे आपके पास में कि अगर मैं यहाँ पे इसकी जगह पे क्या पुट कर देती हूँ बेटा, 7 पुट, यहाँ पे हम पुट कर देते हैं 4। अगर हम 4 पुट करते हैं तो हमारे पास में वैल्यू क्या आएगी, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट फाइव ज़ा फोर्टी। दैट मीन्स कि you can also put here 4। Okay, अगर हम यहाँ पे 4 पुट करते हैं तो भी हमारा 8 से डिविजिबल हो जाएगा। मीन्स कि हमारे पास हैश की वैल्यू क्या आ गई, 4। Okay, that means what, hash will be equal to 4 and sorry hash नहीं है, एट द रेट है, I am sorry, this is at the rate not hash. At the rate की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, 4, और हैश की वैल्यू आ गई आपके पास में 0। So the option A 4 0 will be the correct answer. Option A 4 0 will be the correct answer. I hope clear है। यस, यहाँ पे आपके पास में दो वैल्यूज बन रही है बेटा, ठीक है, दो वैल्यूज बन रही है आपके पास, किसके लिए, इसके लिए, क्या 0 एंड 5। वैसे भी अगर हम 5 लेते हैं तो 8 से डिविजिबल नहीं रहेगा ये, ठीक है, मीन्स यहाँ पे तो 0 ही आएगा आपका हैश की जगह पे। अगर हम यहाँ पे 0 लेते हैं उस केस के अंदर एट द रेट की दो वैल्यूज बन रही है, 1 इज 0 एंड 1 इज 4। ओके, अगर आप वन यहाँ पे लेते हो 0 तब भी आपका 8 से डिविजिबल है, अगर आप लेते हो 4 तब भी 8 से डिविजिबल है, बट 0 0 तो ऑप्शन में है नहीं, दैट मीन्स क्या लेंगे हम, 4 0। So answer will be 4 0। Okay, next देखिएगा। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस बार आया था एग्जाम में। तो अब यहाँ पे देखो ये है आपके पास divisible by 7, number should be divisible by 7, then what is the value for the digit P. अभी देखो मैंने आप लोगों को बताया कि या तो हम divisibility rule अप्लाई कर लेंगे, ठीक है, या अगर हमारे पास में 10 से कम नंबर है तो उस केस में तो आप डायरेक्टली भी डिवाइड करके देख सकते हो। किस केस के अंदर कि अगर आपका रूल ज़्यादा लेंथी जा रहा है तो जो 7 का divisibility rule है, 7 का divisibility rule क्या कहता है कि जो आपकी लास्ट डिजिट है, yes, double the last digit and subtract the digit, uh, from the remaining part and then check if this is divisible by 7, then the number will be divisible by 7. तो अगर हम इस तरह से देखते हैं तो काफी लेंथी हो जाएगा। यस, रूल से ज्यादा लेंथी हो रहा है, दैट मीन्स क्या कर सकते हो आप, यस, बाय ऑप्शन ट्राई कर सकते हो इस तरह के क्वेश्चंस को। तो इसको आपको बाय ऑप्शन ही करना चाहिए। तो बाय ऑप्शन अगर हम लेते हैं तो बेटा अगर आप यहाँ पे यस P की जगह पे अगर हम सिक्स लेते हैं then this will be divisible by seven. Seven से डिवाइड करके देख लीजिएगा, बिल्कुल सिंपल है। यस, ये हो गया हमारे पास में three seven nine eight one two five six three six nine. Okay, yes, यही है नंबर। यस, पी की जगह पे आ जाएगा बेटा आपके पास में six and then you will divide it by seven और this number will be divisible by seven. Okay, देखो ये हो गया आपके पास में सेवन फाइव से थर्टी फाइव, थर्टी फाइव टू बच गया, सेवन, अ, से हो गया ये आपके पास में yes twenty eight, then this will be, uh, fourteen, then ये हो गया आपके पास में thirty five. Okay, yes, this will be divisible by seven. ये नंबर आपका डिविजिबल रहेगा सेवन से। सेवन बिल्कुल सिंपल से बेटा, सेवन से डिवाइड करके देख लो और कुछ नहीं है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आपके पास में option B six will be the correct answer. ये अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर आया हुआ था क्वेश्चन। ऐसे तो सभी क्वेश्चन ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं एग्जाम में आए हुए, वही मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किए। तो ध्यान रखो कि जरूरी नहीं कि हर बार आपको ऐसे ही करना है। आपके टेन तक के नंबर जो है, यस टेन तक अगर divisibility आ जाते हैं तो आप डिवाइड करके भी देख सकते हो, बाई ऑप्शन से कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, yes missing term find out करने, बट यहाँ पे divisibility rule नहीं था। यस टू थाउजेंड एटीन का क्वेश्चन है, यहाँ पे बल्कि divisibility rule नहीं आया हुआ था, बट डायरेक्ट आपके पास क्वेश्चन था। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो उस केस के अंदर भी कंडीशन चेक करनी है। अब यहाँ पे कंडीशन क्या है कि जो भी आपके पास मिसिंग टर्म है ना, सभी सेम होनी चाहिए और उनके एडिशन के बाद भी जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास में सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो अब देखो इस तरह के नंबर्स को आप सीधा कर सकते हो। देखो क्या है, ये है आपके पास में सिंगल डिजिट है, उसके बाद क्या है one, then dash plus two, then three, then one and then this is two one and this is the missing term. Okay, अब यहाँ पे हमने ये चेक करना है कि यहाँ पे जो हमारे पास में नंबर आएगा, यहाँ पे जो यूनिट डिजिट पे आएगा वो सेम नंबर रहेगा जो यहाँ पे सभी जगह आ रहा है, ठीक है। अब अगेन क्या कर सकते हो बेटा, आप बाय ऑप्शन इसको चूज कर सकते हो, ठीक है। वैसे तो आपको अगर अप्लाई करोगे तो पहले वन चेक करोगे, फिर टू चेक करोगे, फिर थ्री चेक करोगे, ज़्यादा हो जाएगा। इससे अच्छा क्या कर सकते हो, बाय ऑप्शन देख सकते हो। और दूसरा ये देखो यहाँ पे कि ऑप्शन भी कौन सी चूज करें, पहले हम स्मॉलर ऑप्शन लें या बिगर ऑप्शन लें, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू बन रही है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, और ये अगर हम सम करते हैं तो सिर्फ ये थ्री बनता है। दैट मीन्स व्हाट कि हमें यहाँ से बिगर जो ऑप्शन है उसको चूज करना है सबसे पहले। ओके, तो अगर हम बिगर ऑप्शन लेते हैं बेटा एट, तो अब देखो अगर मैं यहाँ पे पुट कर देती हूँ एट, यस, कलर चेंज कर लेते हैं। यस, एट एट एट, कितना आ गया? Twenty four, twenty four, twenty five, twenty five plus three, twenty eight. Again यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास में? एट आ जाएगा। मीन्स जो टर्म मैं यहाँ पे लिख रही हूँ अगर वही टर्म मेरी यहाँ पे आ रही है दैट मीन्स कि करेक्ट है। ओके, अब यहाँ पे देखो अगेन यहाँ पे एट पुट करेंगे हम, एट पुट करेंगे तो कितना आ गया ये आपके पास में? Again this will be twenty one. Okay, यहाँ से एक कैरी आ गया बेटा, तो कितना आ गया? ट्वेंटी वन हो गया। क्लियर? हाँ जी, तो क्या आ जाएगा आपके पास में आंसर? एट आ जाएगा। बस थोड़ा सा ध्यान ये रखना है कि हाँ जी, जैसे हमने यहाँ पे देखा कि ट्वेंटी वन आ रहा है, ट्वेंटी वन एक बिगर नंबर और यहाँ पे सिर्फ ये थ्री है, थ्री से ट्वेंटी वन और दो नंबर यहाँ पे है, अगर कैरी दो भी आ जाएगी तो भी अपने पास में कितना आएगा? यस, बिगर नंबर ही आना चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास में क्या बन रहा है? एट। क्लियर? नेक्स्ट देखिए। हाँ जी, मैं बार बार कह रही हूँ कि हाँ जी जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो भाई ऑप्शन आप करिए। देखो जैसे ये वाला क्वेश्चन था, इसमें भी क्या है, सारी जगह पे हमें star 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 है, ठीक है। मीन्स कि यूनिट डिजिट पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे मुझे क्या मिल रहा है, सेम वैल्यू मिल रही है, और यहाँ पे यूनिट डिजिट में सिर्फ एक ही नंबर आ रहा है। ओके, अब देखो क्या पुट कर सकते हैं हम कि यहाँ पे अपने पास में सेम वैल्यू बने जब हम वन ऐड करें, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या है वैल्यूज आपके पास में। यस, अगर मैं यहाँ पे पुट करती हूँ टू, पहले टू पुट करेंगे, टू पुट करते तो two two four six eight, eight and one nine, तो मेरे पास में यूनिट प्लेस में क्या बन रहा है बेटा, नाइन बन रहा है। मुझे यूनिट प्लेस पे नाइन नहीं चाहिए, मुझे तो सेम चाहिए। अगर मैं वन पुट कर रही हूँ तो मेरे पास वन आना चाहिए, टू पुट कर रही हूँ तो टू आना चाहिए। हमने टू पुट किया बट हमारे पास में यूनिट प्लेस पे आ रहा है नाइन, दैट मीन्स कि रॉन्ग हो गया। Okay, now go for the second option. Second आपके पास में थ्री, अब हम थ्री पुट करते हैं। थ्री अगर हम पुट करेंगे three three six nine, nine and three twelve, twelve plus one thirteen, three मैंने पुट किया, आया मेरे पास में थ्री, दैट मीन्स कि सेम आ रहा है, ठीक है, दैट मीन्स कि करेक्ट हो गया ये आपका। क्लियर? तो क्या आ जाएगा आपके पास में, ऑप्शन बी आंसर आ जाएगा, थ्री। कोई डाउट इसके अंदर? अगर इस तरह से आपको डाउट लगता है तो आप इस तरह से भी इसको सॉल्व कर सकते हो, लिख के देख लो। Okay, one then star five star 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 one and this is one star and star. Okay, अब हम ऑप्शन अगर हम लेते हैं तो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे वन है, अब मुझे यहाँ से नेक्स्ट वैल्यू देखो थ्री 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 थ्री, कितना आ गया? यस, ट्वेल्व ट्वेल्व और एक वन ये हो गया थर्टीन, दैट मीन्स कि थ्री आ गया यहाँ पे हमारे पास में, one is carry. Okay, again put here three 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 three, कितना हो गया? Two five seven, seven and six thirteen, again we get thirteen, means we get three, three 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 three, means क्या आएगा आपके पास में, थ्री आंसर आ जाएगा। क्लियर? कोई डाउट इसके अंदर? किसी को कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो?
हाँ जी, क्लियर? तो देखो ये अभी CSAT के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स मैं आप लोगों को डिस्कस करवा रही हूँ। अगर आप लोगों को कोई भी माइनर सा डाउट आता है, in that case you can comment in the comment section, और वही मैं कंसेप्ट से उठा रही हूँ जिसके अंदर से क्वेश्चन CSAT में आए हुए हैं। CSAT स्पेसिफिक कंसेप्ट्स हैं ये। ओके, तो अगर आपने सीरीज ज्वाइन करी है, इसके अंदर मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी डिस्कस किए हुए हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हमने डिस्कस किए हुए हैं। आप पोर्टल पे जाएंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा वहाँ पे, तो वहाँ से आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। This is totally free, कोई इसके चार्जेस नहीं है, और हर एक लेक्चर आपको विद पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा जो प्रीवियसली भी हमने डिस्कस किया हुआ है। ओके, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन इस बार आया था, देखो अगेन आपके पास में मिसिंग डिजिट आपको फाइंड आउट करनी है। ओके, और उसके बाय बेस पे आपको एक ऑपरेशन भी गिवन है, उस ऑपरेशन को भी परफॉर्म करना है। डन? क्या है question? P Q into three, P Q को क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है आपको थ्री से, and you will get what, R Q Q, ये आपको फाइंड आउट करना है। अब देखो अगेन क्या चाहिए हमें, यहाँ पे जब मैं नंबर को थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास में सेम नंबर आना चाहिए, क्या जिससे मैं मल्टीप्लाई कर रही हूँ तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर आएगा उसकी यूनिट डिजिट क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। ओके, अब देखो थ्री वन जा थ्री, यहाँ पे वन तो यहाँ पे थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, अलग अलग डिजिट्स आ रही है, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर फाइव, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। दैट मीन्स कि अगर मैं यहाँ पे फाइव लिखती हूँ तो यहाँ पे मुझे फाइव मिलेगा, अगर मैं यहाँ पे फाइव लिखती हूँ तो मुझे फाइव मिलेगा। दैट मीन्स व्हाट कि यहाँ पे वैल्यू क्या आएगी बेटा अपने पास में, yes this will be five. Okay, and here this is five, means कि क्यू की वैल्यू मिल गई मुझे क्या, five. Yes, this was P Q, this was Q. Okay, तो क्यू की वैल्यू क्या मिल गई हमें, फाइव मिल गई है। ओके, अब नेक्स्ट देखो, अब मुझे यहाँ पे वैल्यू मिल गई, अब मैं इस नंबर से साथ में जब मैंने इसको मल्टीप्लाई किया थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, मीन्स वन कैरी आ गया आपके पास में, ठीक है, कैरी को साथ लेके चलना है। मीन्स कि अब मुझे एक ऐसा नंबर चाहिए जिसके अंदर जब मैं वन ऐड करूं तब यहाँ पे मुझे फाइव चाहिए। क्यू की वैल्यू मुझे पता है फाइव है, तो थ्री की टेबल में ऐसा नंबर चाहिए जिसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी, फोर। थ्री की टेबल करो, थ्री, यस, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर जब आएगा तभी तो यहाँ पे फाइव आएगा ना, वन तो कैरी भी तो है। दैट मीन्स कि यहाँ पे क्या आ गया आपके पास में, एट। जब आप यहाँ पे पुट करते हो एट तो उसके बाद में क्या आ गया, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, वन कैरी, क्या आ गया मैं पास फाइव, क्यू की वैल्यू तो फाइव ही थी।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ गया 24। मीन्स व्हाट कि हमारे पास में वैल्यूज आ गई। P की वैल्यू है बेटा 8, Q is equal to 5 and R is equal to 2. Okay, now what is the operation to be performed? The operation is P plus Q, P plus R divided by Q. P plus R, that means yes, 8 plus 2 divided by Q, Q is equal to 5, that means 10 divided by 5 is equal to 2. So answer will be option B, 2 will be the correct answer. Okay, तो इस तरह के क्वेश्चन अगर आपको कहीं पे भी मिलते हैं, कहीं पे भी अगर इस तरह का क्वेश्चन मिल रहा है जिसके अंदर आपको पूरे का पूरा जो नंबर है, नंबर में से कुछ डिजिट्स मिसिंग है और वो डिजिट्स आपको फाइंड आउट करनी है on the base of some condition, तो उसकी प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। ओके, तो उसकी प्रैक्टिस जरूर करनी है क्योंकि CSAT के अंदर इस तरह के क्वेश्चंस बार-बार आते हैं, हर बार आते हैं। Okay, clear? So students, it was all for today. आज की क्लास के अंदर एक इंपॉर्टेंट मैंने कंसेप्ट आप लोगों के साथ डिस्कस किया है। अगर आपको लगता है कि ये कंसेप्ट समझ आया है, यस इंपॉर्टेंट है, क्लास किसी भी तरह से आप लोगों के लिए हेल्पफुल है, तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, शेयर जरूर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ में। जिस भी सोशल मीडिया के थ्रू आप अपने फ्रेंड्स के साथ में जुड़े हुए हो उसके साथ में आप उसको शेयर जरूर करोगे। ओके, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। This is a free warm up course और आप इस फ्री वार्म अप कोर्स को अगर रजिस्टर करते हो तो हर एक लेक्चर आपको पीडीएफ में अवेलेबल हो जाएगा और लेक्चर से पहले आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाएगी। ओके, सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।